यदि आप लंबे व घने बाल पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि बालों को तेज़ी से लंबा, घना, मुलायम और खूबसूरत बनाने के लिए, बालों की लंबाई को बढ़ाने के लिए हमें किन तरीकों का इस्तेमाल करना है। बहुत ही बढ़िया हर्बल हेयर मास्क बनाना आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों, वीडियो यदि अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस हर्बल मास्क को बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है, कब लगाना है, कैसे लगाना है, किस तरह से हेयर वॉश करना है, सारे डिटेल्स इस वीडियो में शेयर करूँगी। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है दही। दही जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। दही जिसमें कि बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है और हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है दही। इसके साथ ही दोस्तों, दही बालों की जड़ों को मजबूत तो बनाता ही है, साथ ही साथ यदि किसी को डेंड्रफ की समस्या है दोस्तों, तो डेंड्रफ की समस्या को भी ख़त्म करता है दही। किसी तरह का हमारे स्कैल्प में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो वह भी ख़त्म हो जाता है दही का पैक लगाने से। तो बालों की लंबाई के अनुसार आपको दही का क्वांटिटी लेना है दोस्तों। यहाँ पर मैं तीन चम्मच के करीब दही ले रही हूँ, चम्मच बड़े साइज़ का है। यदि बाल थोड़े ज़्यादा लंबे हैं तो आप थोड़ा सा दही की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा कर सकते हैं। और जो दही होती है दोस्तों, ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाए, बनाने का काम करेगी दही। साथ ही बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों में बहुत ही बढ़िया अच्छा कालापन आएगा, बालों को, हमारे बालों की जड़ों को बहुत अच्छी तरह से नरिश करती है। बिल्कुल हर्बल पैक है दोस्तों, ये आपका हेयर पैक है। दूसरी चीज़ जो हम यहाँ पर ले रहे हैं शिकाकई। वैसे तो खड़ा शिकाकई भी आता है मार्केट में, आप चाहें तो खड़े शिकाकई को लाकर कूट कर ग्राइंडिंग जार में डालकर उसका पाउडर बना सकते हैं, या फिर मेरे जैसे इस तरह से शिकाकई का पाउडर किसी भी अच्छी दुकान से ले सकते हैं। आप चाहें तो शिकाकई का पाउडर आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं शिकाकई के ये दो पाउडर के पैकेट रखे हैं मेरे पास, क्यों एक पैकेट अभी पैक है जिसे मैंने नहीं खोला है। तो जिस पैकेट को मैंने खोल लिया उसमें से आपको डालना है एक बड़े चम्मच शिकाकई पाउडर। पुराने समय में ना दोस्तों ये नहीं होते थे शैम्पू, पहले के समय के लोग ऐसे ही हेयर वॉश करते थे। अरीठा, शिकाकई, आंवला, ये तीनों पाउडर को मिलाकर उबाल कर उस पानी से हेयर वॉश करते थे, तभी पुराने समय में बाल झड़ने की समस्या कम थी। इसलिए आज मैं इसमें इन चीज़ों का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और यदि रिजल्ट मिले तो मुझे कमेंट ज़रूर करें। साथ ही अरीठा डाला है, जिसे कई जगह पर रीठा भी कहते हैं, इंग्लिश में अरीठे को सोप नट भी कहा जाता है। एक चम्मच शिकाकई पाउडर, एक चम्मच अरीठा पाउडर और तीन चम्मच मैंने यहाँ पर दही डाला है और ये हमारा हर्बल हेयर पैक बनकर बिल्कुल तैयार है।
जो कि आपके बालों की जड़ों को मजबूती देगा, बालों का झड़ना रुकेगा दोस्तों, साथ ही आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी। यदि जड़ों को अच्छी तरह से न्यूट्रिशन मिलेगा दोस्तों तो अपने आप हमारे बालों में घनापन आएगा, हमारे बालों का झड़ना रुकेगा, टूटना रुकेगा, दो मुँहे बालों की समस्या से हमें छुटकारा मिलेगा। तो बस इस तरह से आपको इसे मिक्स करना है। ये देखिए, तीनों चीज़ें आपस में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं और बाज़ार में आपको अरीठा का पाउडर, शिकाकई का पाउडर आसानी से मिल जाएगा। पुराने समय में तो घर पर ही कूटा जाता था दोस्तों, हमारे समय तो नानी लोग अरीठा शिकाकई को खलबत्ते में कूट कर उबाल कर फिर हेयर वॉश कराते थे। तो अब तो खैर पाउडर आने लगा है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए किस तरह से अप्लाई करना है ये मेरी बेटी आपको बता रही है दोस्तों। कोई भी हेयर पैक लगाएं, इस बात का ध्यान रखें हमारे बाल साफ होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए हमारा स्कैल्प, ताकि जो भी हमने हेयर पैक लगाया है उसके सारे न्यूट्रिशन, सारे पोषक तत्व हमारे बालों की जड़ों को मिल सकें। ये देखिए, पार्टीशन करते जाएं, मांग निकालते जाएं और इस तरह से इस हेयर पैक को आप अपने बालों पर अप्लाई करते जाएं और इसे लगाकर आपको कम से कम एक घंटे ज़रूर रखना है दोस्तों, ताकि अरीठा, शिकाकई और दही तीनों चीज़ों का के जो न्यूट्रिशन होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वह हमारे बालों की जड़ों को मिल सकें और हमारे बालों को इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। अच्छा, ज़्यादा ज़्यादा लगाएं, आप इसे चारों तरफ लगाना है, बालों की लंबाई में भी लगाना है दोस्तों। इसके बाद आप इसे एक घंटा तक रखें दोस्तों, अपने आप इसे सूखने दें और सप्ताह में एक बार ज़रूर करें आप इस रेमेडी को दोस्तों। आप देखेंगे आपको डेंड्रफ की समस्या से निजात मिलेगी। और अरीठा जो होता है दोस्तों, हमारे बालों को सिल्की और शाइनी बनाता है, हमारे बालों में चमक लाता अरीठा। और शिकाकई जो होती है, शिकाकई तो दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद है बालों के लिए। यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बालों की बहुत ज़्यादा झड़ने की समस्या है, एक बार आप अरीठा शिकाकई से अपने हेयर वॉश करके देखें, हंड्रेड परसेंट आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरह से पार्टीशन करते जाएं, पूरे बालों की लंबाई में लगा लें और बालों की जड़ों में लगाने के बाद आपको कम से कम तीन से चार मिनट तक इस दही वाले पैक से आपके स्कैल्प की मसाज ज़रूर करना है। जितना अच्छा हम हल्के हाथों से मसाज करेंगे, सारी चीज़ें, सारे पोषक तत्व हमारे स्कैल्प में, हमारे सिर के जो त्वचा होती है उसके अंदर तक जाएंगे और अंदर तक जाने से हमारे बालों को अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा, बालों की जड़ मजबूत होगी और बालों का टूटना कम होगा, झड़ना कम होगा और साथ ही हमारे बाल लंबे, घने, मजबूत होंगे, बालों में कालापन आएगा दोस्तों। तो बहुत ही बढ़िया ये हर्बल पैक है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बस इसी तरह से पूरे सिर में लगाने के बाद बालों की लंबाई में लगाना है। दोस्तों जब भी आप हेयर वॉश करें और इतना अच्छा यदि आपने हर्बल पैक लगाया है तो कोशिश करें शैम्पू का इस्तेमाल ना करें। यदि आप बहुत ज़्यादा शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं ना, तो हमने इतना अच्छा जो हेयर पैक लगाया, इतने सारे जिससे हमारे बालों की जड़ों को न्यूट्रिशन मिल रहा है, खूब ज़्यादा शैम्पू करने से वो न्यूट्रिशन बह जाता है पानी के साथ।
तो वैसे भी अरीठा का प्रयोग करने के बाद आपको शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। शैम्पू का इस्तेमाल हमें ज़्यादा नहीं करना चाहिए। बाज़ार में तो तरह तरह के शैम्पू आते हैं, उस समय हमारे बाल ज़रूर अच्छे लगते हैं कि अरे वाह कितने सुंदर हो गए धुलकर, परंतु उन सभी चीज़ों का साइड इफ़ेक्ट भी होता है। तो ये नेचुरल है दोस्तों, बिल्कुल अरीठा, शिकाकाई और दही, इसका ये जो पैक है आपके बालों को नरिश करेगा, बालों में चमक आएगी और बाल जो होंगे अच्छे घने और मजबूत होंगे, स्ट्रांग होंगे आपके बाल। अपने आप ही बालों का टूटना रुक जाएगा। बालों के नीचे एंड तक लगाएं दोस्तों, क्योंकि हम ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको ऊपर ऊपर ही लगाना है, पूरे नीचे बालों की छोर में लगाना बिल्कुल ना भूलें। एक घंटे लगाने के बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं। और जब भी हेयर वॉश करें दोस्तों, बहुत ज़्यादा हमें रगड़ रगड़ कर अपने बालों को नहीं धोना चाहिए, हमेशा हल्के हाथों से धोएं। कभी भी सिर धोएं दोस्तों तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें, हल्के गुनगुने पानी से ही हेयर वॉश करना चाहिए। ज़्यादा गर्म पानी से दोस्तों क्या होता है, हमारे स्कैल्प के जो पोर हैं वो ओपन हो जाते हैं, तो फिर बाल टूटने की समस्या बढ़ जाती है। हल्का गुनगुना पानी लें। पैक लगाने के बाद आप किसी भी पॉलीथीन से या शॉवर कैप है तो आप उससे कवर कर लें, ताकि जो हमने लगाया वो इधर उधर टपके भी ना और हम घर का दूसरा काम करते रहें। एक घंटे लगा कर रखें, फिर साफ पानी से हेयर वॉश कर सकते हैं। यदि कहीं आपको शैम्पू की ज़रूरत है तो ही शैम्पू करें, वरना शैम्पू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, इस हर्बल हेयर पैक को आप ज़रूर ट्राई करें और वीडियो अच्छा लगने पर इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दें। साथ ही साथ Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगने पर लाइक करें। Thank you.